Welcome learners, this is your mentor, teacher and friend here. दो दिन बाद आपसे मिल रही हूँ KVS TGT English के क्वेश्चंस को डिस्कस करने के लिए, जो 13 फरवरी 2023 को हुआ था। ठीक है, ग्रामर के टॉपिक मेंशन थे, एनसीईआरटी के भी मेंशन थे, लेकिन मैंने जो आपको कवर कराए थे वो ग्रामर के थे। तो देखते हैं कौन-कौन से कितने कितने क्वेश्चन फंसे। ठीक, तो ये जो क्वेश्चन है मेमोरी बेस्ड हैं। ठीक, ये क्वेश्चन हूबहू भी हो सकते हैं या थोड़ा सा डिफरेंस भी हो सकता है इनमें। मैंने स्टूडेंट से पूछे थे, ठीक, तो उनको एग्जैक्ट याद नहीं तो याद तो नहीं था, लेकिन उन्होंने कोशिश की, तो वो आपके सामने मैं प्रेजेंट कर रही हूँ। ठीक, ऑस्ट्रासाइज एक वर्ड था, इसका, इसका शायद एंटोनिम पूछा गया था जी। उसके बाद रेप्रीमेंड भी आया था, इसका नियरेस्ट मीनिंग यानी सिनोनिम पूछा गया था। ठीक है, each of the soldiers was doing their work. Questions आपके सामने एज इट इज जैसे आए थे वैसे लिखे हैं। ठीक, एरर है या नहीं है वो डिटेक्ट करना हमारा और आपका काम है। ठीक जी, तो each of the soldiers was doing their duty, ये प्रोनाउन का क्वेश्चन है और इसमें ईच ऑफ द का जो सीक्वेंस है उसके साथ में प्लूरल वर्ब और प्लूरल, अ, पॉजिटिव एडजेक्टिव दोनों आना चाहिए। इस, ये आपको सिंटैक्स में भी मिल, मिल सकता है, बिल्कुल मिल ही जाएगा, मैंने भी ये वीडियोस में कराया था। तो देयर में प्रॉब्लम है, देयर नहीं होगा, हिज होगा। ठीक है, ईच के साथ में, इधर के साथ, नीदर के साथ में यही लगता है, सिंगुलर फॉलो होता है। ठीक, उसके बाद शायद कोई क्वेश्चन था ये, one thirds of the wall has been painted. देखिए ब-, जिस बच्चे से मैंने ये पूछा उसको पीछे का सेंटेंस नहीं आता, तो मैंने आगे के सेंटेंस से अपना बना लिया है कोई ये। ठीक है, तो सेंटेंस कुछ ऐसा था, one thirds of the wall has been painted. ठीक है, तो ये जो क्वेश्चन है ये आपके सामने है, ये वन थर्ड्स नहीं होना चाहिए, वन थर्ड होता है। ठीक है, तो एरर ही स्टार्टिंग में ही थी, कोई दिक्कत नहीं है, पीछे से सेंटेंस बिल्कुल करेक्ट है, कोई दिक्कत नहीं है। What a piece of work is man. ठीक है, ये लिखा है आपके सामने, इसमें कोई पंक्चुएशन नहीं है। क्यों नहीं लिखा मैंने? क्योंकि यही क्वेश्चन ही था, तो इसमें पंक्चुएशन का मार्क लगाना था जो अप्रोप्रिएट हो। ठीक, तो वो हमको आपको सबको पता है, एक्सक्लेमेशन मार्क लगना चाहिए था। ठीक है, very easy. Next, I came I saw I conquered. ठीक, ये तो जूलियस सीजर का है, हम सब जान रहे हैं, लिटरेचर का है। तो इसमें हमको कॉलम सेमी कॉलन जो होता है उसका यूज करना था। ठीक है, जो ऑप्शन में रहा होगा। अब क्या था ये तो वहीं पता चलता, जो भी है ऑप्शन नहीं याद था बच्चे को। ठीक है, तो ये क्वेश्चन था, इसमें आपको पंक्चुएशन का ध्यान रखना था। ठीक है, बिल्कुल, तो इजी था, इसमें, अ, ये सेमी कॉलन वगैरह ल-, लगाना चाहिए था, है ना, ऐसा अगर ऑप्शन में रहा होगा तो यही होना चाहिए था, बिल्कुल। We were poor dash we shall help him, ये क्वेश्चन तो मेरे ख्याल से लिंकिंग वर्ड्स में से आया हुआ है। ठीक, वी वेयर पुअर Dash we shall help him. I think वहाँ पे या तो एंड रहा होगा या स्टिल या बट रहा होगा, ठीक। तो यहाँ पे कंजंक्शन जो लिंकिंग वर्ड्स होते हैं उनको अप्रोप्रिएट फिल करना था, तो दो वगैरह जो भी रहा होगा, तो इसमें एक अब ऑप्शन होते, होते तो उस अकॉर्डिंग इसको फिल किया जाता। बाकी येट भी करेक्ट हो सक, लग रहा है यहाँ पे, थोड़ा कंट्राडिक्टिव भी है सेंटेंस, ठीक है, जो भी है वो तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग पता चलेगा, जो भी है। चलिए आगे। I have been reading a novel since morning. Ji, I have been reading a novel since morning. तो इसमें क्या करना था, ये इसमें आपको बताना था ना कि ये टेंस कौन सा है। बहुत ईजी था, जो ग्रामर के क्वेश्चंस आए थे वो कुछ समझ से कुछ ज़्यादा ही ईजी आ गए थे, क्योंकि ईजी उनके लिए जो TGT के बच्चे हैं, ठीक है, जो पढ़ चुके हैं इन सारी चीज़ों को, उनके लिए तो ये बहुत ज़्यादा ही ईजी आ गए थे। ऐसा नहीं आना चाहिए था, चूँकि पैटर्न बदला है, तो पैटर्न बदले पे क्वेश्चन पेपर या तो ईजी आ सकता है या तो बहुत टफ आ सकता है, दोनों में से एक काम होगा, ठीक है। तो क्वेश्चन पेपर ईजी आया था, कहने का मतलब ये। चलिए, तो ये जो हमारा सेंटेंस है ये गया है I have been reading a novel since, जी ये प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस में है, है ना, सिंस फॉर लगाना मतलब लगा है, ठीक है, सिंस है, I have been है, ठीक है, बिल्कुल। दे हैव गॉन, तो ठीक है, ये प्रेजेंट परफेक्ट है, ये भी आया था टेंस पता करने के लिए कि क्या है। उसके बाद जी, उसके बाद ये लिखा है, हाँ बॉक्स में भी मत जाइए, आगे रहिए। क्वेश्चन नंबर टेन है क्वाइट रेजेस। ये जिसने मुझे बताया उसको ठीक से नहीं आता, लेकिन उसने इतना बताया कि इसमें फिगर ऑफ स्पीच आया था पता करने के लिए, ठीक। ऑप्शन भी मुझे नहीं पता चल पाया है, तो जो भी रहा होगा सेंटेंस जब क्लियर होगा खैर तभी पता चलेगा। और हाँ, तो क्वाइट रेजेस में आया था फिगर ऑफ स्पीच डिटेक्ट करने के लिए, सेंटेंस होना ज़रूरी है फिलहाल फिगर ऑफ स्पीच के लिए। वेल्स ऑफ मॉर्निंग था, इसमें भी फिगर ऑफ स्पीच डिटेक्ट करने के लिए आया रहा होगा, ठीक, बिल्कुल ऐसा ही था। ऑप्शन नहीं पता है तो नहीं तो हम लोग डिस्कस करते, बिल्कुल। चलिए, अच्छा, तो इसमें मोस्टली टॉपिक कौन कौन से आए थे ना, आए थे टेंस आया था जो बार बार घुमा घुमा के पूछा गया था, ऐसा मुझे पता लगा कि ये टेंस कौन सा है, गिवन सेंटेंस जो है किस टेंस में है, है ना। नरेशन था, ये भी पढ़ाया था मैंने, सारे टॉपिक आपको इसमें सब पढ़ाए थे, बस क्लॉज नहीं पढ़ाया था, ठीक, क्योंकि लास्ट टाइम मुझे थोड़ा सा समय नहीं मिल पाया था, थोड़ा हम बिजी हो गए थे, आजकल निमंत्रण वगैरह का टाइम चल रहा है <laughs> जो भी हो, तो मैं बिजी हो गई थी घर में, कहने का मतलब क्लास नहीं हो पाया था हमारा। टेंस मैंने पढ़ा दिया था आपको, तो ये तो ईजी है भी पहले, ठीक है, मैंने आपको कोई रीज़न करा था खाली, बिल्कुल। नरेशन भी मैंने आपको रिवीजन करवाया था, तो इसमें बहुत नरेशन शायद कई आए थे, आठ दस आए थे। नरेशन में मस्ट वाला आया था, आस्क्ड वाला आया था, है ना। तो इस तरीके से क्वेश्चन आए थे हेयर को देयर में कन्वर्ट करने के लिए, ऐसा अप्रोप्रिएट ऑप्शन में से, तो शायद ऐसा कुछ था। बाकी नरेशन बहुत ईजी आए थे, ठीक था बिल्कुल। वॉइस था आपका, वॉइस भी बहुत ईजी आया था। वॉइस तो मुझे नहीं पता चल पाया कहाँ से आया, लेकिन आ, सुनने में आया कि ठीक था, बहुत ईजी था वॉइस भी। क्लास था, क्लास तो देखिए होता तो ईजी है, लेकिन पढ़ा गया हो तो ठीक। तो क्लास मेरे हिसाब से तो अच्छा ही रहा, आया रहा होगा, ईजी था। शायद किसी किसी सेंटेंस में प्रिंसिपल वर्ब को पहचानना था, कहीं कहीं पे आपको सबॉर्डिनेटिंग क्लास में से आपको एडवर्ब क्लास या एडजेक्टिव क्लास या नाउन क्लास को पहचानना था, ठीक। तो मेरे हिसाब से ईजी रहा होगा, कोई दिक्कत नहीं है। टाइप ऑफ सेंटेंसेस में जो TGT के बच्चे हैं, मुझे नहीं लगता ये पढ़ाने की खास ज़रूरत है। पहचान तो हम लोग जाते ही हैं कि सेंटेंस कैसा है, अफर्मेटिव है, निगेटिव है, ऑपरेटिव है या एक्सक्लेमेटरी है या इम्परेटिव है, ठीक है। तो ठीक है, ये क्वेश्चंस काफ़ी आए थे, अच्छे थे, तो अच्छे मतलब बहुत ईजी थी, तो ठीक था, अच्छा था। और इसमें नरेशन, वॉइस, टेंस, क्लास और टाइप ऑफ सेंटेंसेस ये बहुत ज़्यादा ही ईजी आए थे, यही यही टॉपिक घुमा घुमा के पूछे गए थे। तो I think paper बहुत अच्छा रहा होगा, ईजी रहा होगा, क्योंकि पैटर्न बदला है। और एनसीईआरटी के लिए तो मैं क्षमा मांगती हूँ क्योंकि मैंने आपको पूरा सिलेबस कराया ही नहीं था, मैं ग्रामर की खाली आपको क्लासेस दे पाई थी, टाइम ही नहीं बच पाया था इतना। तो एनसीईआरटी भी ठीक थी, ईजी थी, जो सीबीएसई स्कूल में पढ़ा रहे होंगे ना कैंडिडेट्स, उनके लिए तो बहुत ईजी रहा होगा। तो एनसीईआरटी में से एज it is questions जैसे बच्चों से पूछे जाते हैं ना, वैसे ही कैंडिडेट्स भी पूछे गए थे। ये सिर्फ हमें डराने के लिए इंस्ट्रक्शन में लिख दिया गया था कि ग्रेजुएशन लेवल के क्वेश्चंस होंगे, ठीक। बाकी वो ग्रेजुएशन लेवल के नहीं थे शायद, ऐसा मैंने सुना था, ठीक है, कैंडिडेट से जो एग्जाम दे के आए थे। बाकी इसके अलावा हमारी हिंदी आई थी, हिंदी भी शायद बहुत ईजी आई थी, बहुत ही ज़्यादा ईजी आ गई थी। और जनरल इंग्लिश भी, वो तो हम कर ही लेंगे, हमारा सब्जेक्ट ही है, उसकी भी कोई काउंटिंग ही नहीं है। और रीजनिंग था, ये तो हमारी एक्स्ट्रा करिकुलम पे हमारा डिपेंड करता है कि हम उसको पढ़ रहे हैं कि नहीं पढ़ रहे हैं। जीएस है रहा था, जीएस के क्वेश्चंस मुझे नहीं मिल पाए हैं। और और I think ये पेडागॉजी से क्वेश्चंस रहे थे, तो वो शायद थोड़ा ठीक थे। ठीक का मतलब ये थोड़ा टफ लेवल के रहे होंगे, इसलिए क्योंकि जो सब्जेक्ट कंसर्न बच्चे होते हैं वो अपने सब्जेक्ट पे ही फो, फोकस करते हैं और वो वो ही नहीं कंप्लीट कर पाते हैं। तो अगर बच्चे कर ले रहे हैं तो ये बहुत अच्छी बात है, उनका प्लस पॉइंट है, बहुत होशियार है, बहुत अच्छी बात है। तो ठीक है, तो ये हमारे कुछ क्वेश्चंस थे जिसको मैंने आपके सामने डिस्कस किया है। और ठीक है, तो अब हम लोग आगे अपनी सीरीज़ को कंटिन्यू करेंगे UP TGT English Grammar के लिए, ठीक है। तो चैनल को लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, फॉलो करिएगा। Thank you so much, bye bye.